आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे CSC Application Status को आप कैसे चेक कर सकते हैं। अगर आपने सीएससी के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है या ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया है तो आप अपने सीएससी एप्लीकेशन नंबर जो कि रेफरेंस नंबर से आप अपने स्टेटस को कैसे जान सकते हैं कि आपका आईडी एक्सेप्ट हुआ है, अप्रूवल हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, तो वीडियो पे आप बने रहिए। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप CSC HELP DESK channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी ही आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है अपने मोबाइल पे। गूगल ओपन करने के बाद आपको गूगल पे टाइप करना है, जैसा कि यहाँ पे हम टाइप करते हैं csc status. जैसे कि आप csc status लिख के सर्च कर देंगे। csc status जैसे लिख के आप सर्च करेंगे, ऊपर में ही देख सकते हैं आप stay connected CSC e governance. Simply आपको जो फर्स्ट नंबर का जो वेबसाइट आपको देखने को मिलता है register dot C S C dot G O V dot in, उस वेबसाइट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेबसाइट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, चेक एप्लीकेशन स्टेटस। तो यहाँ पे चेक एंड एप्लीकेशन स्टेटस का जो ऑप्शन शो हो रहा है, नीचे आपको जो फिल करना है अपना एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर। जब आप आवेदन करते हैं, जब सीएससी के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, तब आवेदन करने के बाद जब आपके पास एक नंबर आता है जो कि आपकी ईमेल आईडी पे अगर आपसे खो गया है तो आपकी मेल आईडी पे आपको वो रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। तो आपका जो रेफरेंस नंबर होता है वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। चलिए हम यहाँ पे रेफरेंस नंबर टाइप कर देते हैं। रेफरेंस नंबर आप यहाँ पे पूरी तरीके से एंटर कर लेते हैं, सही सही रेफरेंस नंबर आपको एंटर करना है। उसके बाद नीचे कैप्चा कोड आपको फिल कर लेना है और आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है। सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो सबमिट के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका कुछ प्रोसेस होगा और आपके सामने आपका एप्लीकेशन स्टेटस आपको दिखाई देगा, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं हमारा यहाँ पे CSC I'd आ चुका है। तो यहाँ पे डियर जो भी हमारा नाम है सिंपली वो नाम and account has been created, तो यहाँ पे हमारी CSC I'd then आपको देखने को मिल रही है। अगर आपका अकाउंट एक्सेप्टेड हो जाता है, आपकी CSC I'd आ जाती है तो आपको CSC I'd दिखाई देगी। अगर आपका पेंडिंग होगा तो आपका यहाँ पे, अ, वेरिफिकेशन में होगा तो आपको यहाँ पे स्टेटस दिखाई देगा।